तो चलिए हिंदी की कॉपी ओपिन कीजिए हिंदी की कॉपी में हम लोग एक ही मांतरा वाले वाक्य लिख रहे हैं हम लोगों ने तीन वाक्य लिख लिख लिए अब हम लोग चौथा वाक्य लिखेंगे तो कॉपी ओपिन कीजिए हिंदी की चौथा वाक्य है हमारा पैस सबसे पहले चार नमबर डाल लेंगे चौथा वाक्य हमारा शेर ने दाहाड लगाई तो यहां हम लोग लिकेंगे शेर ने दाहाड लगाई खड़ी पाई देंगे तो यह है हमारा चौथा वाक्य है अब हम इसे एक एक लाइन छोड़ करके पुरी कॉपी में फील कर लेंगे शेर ने दाहाड लगाई खड़ी पाई शेर ने दाहाड लगाई खड़ी पाई इस तरह से आप बोल करके पुरी कॉपी में फील करेंगे ताकि आपको वाक्य याद हो सके और अच्छी अच्छी राइटिंग में अपनी कॉपी में लिखेंगे शेर ने दाहाड लगाई खड़ी पाई आप जरूर देंगे शेर ने दाहाड लगाई खड़ी पाई शेर ने दाहाड लगाई खड़ी पाई तो ये मैंने पूरा फील कर लिया है इसमें आप भी अपनी हिंदी की कॉपी में सबसे पहले चार नमबर डालेंगे उसके बाद वाके रिखेंगे शेर ने दाहाड लगाई खड़ी पाई एक एक लाइन छोड़ करके पूरी कॉपी में आप फील कर लेंगे इसे अच्छी अच्छी राइटिंग में और इसे बोल बोल करके पूरी कॉपी में आप लिखेंगे अब हम लोग नेक्स दे मिलेंगे पाँच वे वाके के साथ बाई